हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल computer exam में। तो फ्रेंड्स, ये हमारा मॉक टेस्ट फोर है फ्रेंड्स, इसका और भी पहले तीन पार्ट बन चुका है। मॉक टेस्ट हम आपको रोज करा रहे हैं, जो कि आपको आठ बजे शाम को, रोजाना आठ बजे शाम को हम क्लास प्रोवाइड करा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अपने दोस्तों में वीडियो शेयर करते रहिए ताकि वो भी हमसे जुड़ पाएं। तो फ्रेंड्स, आप यदि अप्रैल में के लिए या फिर अब मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के लिए एग्जाम जब भी आपका होने वाला था, जिस भी डेट के लिए, जिस भी मंथ के लिए आपने एग्जाम के लिए अप्लाई किया था, तो फ्रेंड्स ये वीडियो देखने के बाद आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अच्छे क्वेश्चन हम बताने वाले हैं आपको। और फ्रेंड्स, अगर आप कभी भी ये वीडियो देख रहे हैं तो अच्छे से इसको देखिएगा फ्रेंड्स, हम आपको काफी Important Question बताने वाले हैं जो कि आपके हमेशा काम में आने वाले हैं, तो आपके अच्छे क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे फ्रेंड्स। इसको आप अच्छे से पढ़िए, लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स। ये हमारा smart series, triple C smart series का फोर्थ मॉक टेस्ट है। यहाँ पे फोर नंबर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, फोर्थ मॉक टेस्ट है। इसके और भी पार्ट्स बन चुके हैं, उसको भी आप देख लीजिएगा, हम उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उसको भी आप देखना मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स, हम आपके लिए 2000 मोस्ट Important Question का पीडीएफ अपने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। पीडीएफ का लिंक 2000 का दिया हुआ है और 1000 का दिया हुआ है, जिसमें कि एक पीडीएफ में है 2000 क्वेश्चन, एक पीडीएफ में है 1000 क्वेश्चन। तो उन दोनों में से आप कोई भी ले सकते हैं और वो सारे ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के लिए काफी जरूरी है। तो पीडीएफ को लेना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स। आप ये वीडियो चाहे कभी भी देख रहे हैं तो पीडीएफ आप जरूर लीजिएगा, क्योंकि ये पीडीएफ न्यू सिलेबस पे बेस्ड है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, केवाईसी का मतलब है। फ्रेंड्स, आप लोग आजकल बैंकों में जाते हैं, बहुत जगह पे जाते हैं जहां पे कोई भी फॉर्म फिलअप करना होता है तो आपका केवाईसी करना पड़ता है। अकाउंट में अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो केवाईसी करना पड़ता है। तो उसका मतलब क्या होता है केवाईसी के बारे में आप जान लीजिए, डिटेल में समझ लीजिएगा। और इसका मतलब क्या होता है यहाँ पे ये पूछ रहा है फ्रेंड्स। ऐसे भी क्वेश्चन बहुत बार आते हैं फ्रेंड्स। वीडियो को अगर आपने शेयर नहीं किया है तो जल्दी से शेयर कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फर्स्ट ऑप्शन है know your customer, second option है know your characters, third option है बोथ ऑफ एबव और फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ these, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो केवाईसी का क्या मतलब होता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर वन होता है इसका right answer, know your customer. KYC का मतलब होता है नो योर कस्टमर, इसका राइट आंसर यही होता है। इसको आपको याद रखना है, ये बैंकिंग का क्वेश्चन है, बैंकिंग टाइप का क्वेश्चन है, तो इसको आपको अच्छे से याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सी स्पेलिंग चेक के लिए प्रयुक्त होती है? मतलब कि स्पेलिंग चेक करने के लिए निम्न में से किसका यूज किया जाता है? कोई भी हम डॉक्यूमेंट लिख रहे हैं फ्रेंड्स, एमएस वर्ड में या फिर लिब्रे ऑफिस में, तो उसमें स्पेलिंग चेक करने के लिए किसका यूज किया जाता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर वन है F three, option number two है F five, option number three है F seven, option number four है एफ नाइन। तो जल्दी से इसका आंसर फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। और फ्रेंड्स पीडीएफ को लेना बिल्कुल मत भूलिएगा, पीडीएफ आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर हमें बता दीजिए और पीडीएफ को ले लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इसका option number third right answer है फ्रेंड्स, इसको आप याद रखिएगा। एफ सेवन जो होता है वो स्पेलिंग चेक के लिए यूज में लाया जाता है, तो इसको आपको याद रखना है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा फ्रेंड्स, स्टाइल हैंड आउट को प्रिंट करने के लिए मेन्यू से यहाँ पे डैश दे दिया है, यहाँ पे आपको फिल करना है, चयन करे। स्टाइल हैंड आउट को प्रिंट करने के लिए मेन्यू से क्या चयन करना पड़ता है, किसको चुन, चुनना पड़ता है? ऑप्शन नंबर वन है फ्रेंड्स व्यू और hand out, option number two है friends file hand out, option number third है friends file print, option number fourth है व्यू प्रिंट। तो इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिए हमें, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। इसका राइट आंसर होता है फ्रेंड्स, जल्दी से बताइए क्या होता है। इसका राइट आंसर होता है option number three file print. Slide hand out को प्रिंट करने के लिए फाइल प्रिंट मेन्यू की आवश्यकता पड़ती है, उसको चूज करना पड़ता है हमें, तो इसको आपको याद रखना है। और कोई भी आपको दिक्कत आता है फ्रेंड्स, कुछ भी समझने में दिक्कत आता है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए फ्रेंड्स में अपने, और पीडीएफ को ले लीजिएगा फ्रेंड्स। कभी भी ये कोई भी एग्जाम आपको देना है कंप्यूटर का, तो उसमें पीडीएफ में हम ऐसे क्वेश्चन बताए हैं फ्रेंड्स आपके लिए, ज्यादा दिन मेहनत करके हम अच्छे क्वेश्चन ढूंढ के लाए हैं आपके लिए, ऐसे क्वेश्चन बताए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और बार बार वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चाहे आप किसी भी चीज का एग्जाम देने वाले हैं, ट्रिपल सी हो या फिर किसी भी अन्य गवर्नमेंट जॉब के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं, उसमें कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इस पीडीएफ से आपके बहुत सारे क्वेश्चन मैच होंगे, अच्छे से आप पास हो जाएंगे। तो पीडीएफ को ले लीजिएगा, 2000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है उसमें, और एक और पीडीएफ है जिसमें कि 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा फ्रेंड्स, जो कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। उमंग ऐप पर उपलब्ध सेवाओं में से एलपीजी सर्विस भी शामिल है। उमंग ऐप फ्रेंड्स हमारा होता है जो कि किस बहुत सारा के उसमें सरकारी काम होते हैं, जो कि बहुत सारे स्टेटस हम सरकारी चेक कर सकते हैं उस पे, जैसे कि किसी इंप्लॉय का अगर पीएफ रुका हुआ है या फिर पीएफ जमा होता है तो उस पे चेक हो जाता है, तो ऐसे ही काम उस पे होते हैं फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर वन है सही, ऑप्शन नंबर सेकंड है गलत, तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन सही। उमंग ऐप पर एलपीजी सर्विस भी शामिल होता है, एलपीजी गैस कनेक्शन से भी रिलेटेड उस पे आपको फॉर्म मिल जाते हैं, उसमें सूचनाएं मिल जाती हैं अच्छी वाली। तो आगे देख लेते हैं question number five. Question number five है हमारा फ्रेंड्स पावर पॉइंट। यहाँ पे पावर पॉइंट हो फ्रेंड्स, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो पावर पॉइंट होता है, एमएस ऑफिस का, यहाँ पे लिब्रे ऑफिस का अगर इंप्रेस भी पूछ दिया, दो क्वेश्चन यहाँ पे तैयार हो रहे हैं फ्रेंड्स, दोनों को अच्छे से समझ लेना है। पावर पॉइंट स्लाइडों में इनमें से क्या सम्मिलित किया जा सकता है, अगर यहाँ पे पूछ देता है इंप्रेस स्लाइडों में इनमें से क्या सम्मिलित किया जा सकता है? तो दोनों एक ही क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक ही साथ दो दो क्वेश्चन आपके तैयार हो रहे हैं। ऑप्शन नंबर वन है पिक्चर, ऑप्शन नंबर टू है ग्राफ, ऑप्शन नंबर थ्री है टेक्स्ट, ऑप्शन नंबर फोर है ये सभी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, आपको अच्छे से ये आता होगा। जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता दीजिए और वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और हमें कमेंट करना मत भूलिए और पीडीएफ लेना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, वो काफी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा फ्रेंड्स, हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में कौन से सिंबल प्रयुक्त होते हैं? तो फ्रेंड्स हम ऐसे भी क्वेश्चन आपके वीडियो में हम अपने डाल देते हैं जो कि आपके आपको हमने पहले भी एक दो क्वेश्चन ऐसे बताए होते हैं ताकि आपको लगे कि हाँ हमें भी इसका आंसर आता है, हमने ऐसा क्वेश्चन पहले भी बताया है, पिछली वीडियोज में भी दिखा बताया आपको। तो फ्रेंड्स इसका जल्दी से आंसर दे दीजिए फ्रेंड्स, आप तो जानते ही हमने आपको बताया भी है इस क्वेश्चन का आंसर। तो ऑप्शन नंबर वन है जीरो से सेवन, ऑप्शन नंबर टू है जीरो से नाइन, ऑप्शन नंबर थ्री है जीरो से नाइन और ए से एफ, ऑप्शन नंबर फोर है नन ऑफ दीज. तो इसका क्वेश्चन हमने, इसका आंसर हमने बताया था फ्रेंड्स आपको। इसका राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर थ्री, जीरो से नाइन और ए से एफ तक हेक्साडेसिमल नंबर के सिंबल होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा फ्रेंड्स, रैम में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग होता है? रैम बनाने के लिए, रैम रैम के लिए किसका यूज होता है? ऑप्शन नंबर ए है, इन चारों में से आपको बताना है। ऑप्शन नंबर वन है कंडक्टर, ऑप्शन नंबर टू है सेमी कंडक्टर, ऑप्शन नंबर थ्री है वैक्यूम ट्यूब्स, ऑप्शन नंबर फोर है ट्रांजिस्टर्स। तो इसका आंसर जल्दी से बता दीजिए हमें कमेंट बॉक्स में फ्रेंड्स। कमेंट करना तो आपको बिल्कुल नहीं भूलना है फ्रेंड्स, कमेंट करने से आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है फ्रेंड्स, किसी भी क्वेश्चन को लेके आपका कंफ्यूजन दूर होता है और आपके माइंड का जो क्वेश्चन होता है वो हमारे सामने आ, हमारे साथ आप साझा कर देते हैं, यानी कि शेयर कर देते हैं, तो हमें भी लगता है कि स्टूडेंट को कुछ आ रहा है और अच्छे से ये तैयारी कर रहे हैं और इनको कुछ रुचि है समझने में, तो आपका कंफ्यूजन भी दूर हो जाता है और राइट आंसर भी आपको पता चल जाता है। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर टू सेमीकंडक्टर। रैम को बनाने के लिए, रैम के लिए सेमीकंडक्टर का बहुत ज्यादा यूज होता है, तो इसको आपको याद रखना है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर एट है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से सी डेक द्वारा निर्मित भारत के पहले सुपर कंप्यूटर के रूप में किसको माना जाता है? मतलब सी डेक एक संस्था थी, कंपनी है, सी डेक एक कंपनी है, एक संस्था है जिसके द्वारा एक पहला सुपर कंप्यूटर बनाया गया था। इसमें से कौन सा है, इन चारों ऑप्शन में से वो सुपर कंप्यूटर कौन सा है जिसे सी डेक कंपनी ने बनाया था, डेवलप किया था? तो ऑप्शन नंबर वन है फ्रेंड्स परम युवा, ऑप्शन नंबर टू है फ्रेंड्स परम पद्मा, ऑप्शन नंबर थ्री है फ्रेंड्स परम आठ हजार, ऑप्शन नंबर फोर है फ्रेंड्स परम ईशान। तो इसका राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। इसका राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर थ्री परम आठ हजार। और फ्रेंड्स हमारे क्लास को हमेशा अटेंड करते रहिए आठ बजे। क्वेश्चन नंबर नाइन है फ्रेंड्स, बाइनरी नंबर सिस्टम का आधार है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बाइनरी नंबर सिस्टम जो होता है उसका आधार क्या है, यानी कि इसमें से कितने अंक के बाइनरी नंबर सिस्टम होते हैं। ऑप्शन नंबर वन है टू, ऑप्शन नंबर टू है फोर, ऑप्शन नंबर थ्री है सिक्स, ऑप्शन नंबर फोर है एट। तो बाइनरी नंबर सिस्टम जो होता है हमारा फ्रेंड्स वो दो अंक का होता है, दो अंक का। तो पहला होता है जीरो और दूसरा होता है वन। तो इसको भी आपको याद रखना है। बाइनरी नंबर सिस्टम कौन कौन से होते हैं, क्या होता है, अगर ऐसा पूछ देता है तो उसका राइट आंसर आपको देना है पहले तो वन और दूसरा देना है जीरो। तो इसको आपको याद रखना है फ्रेंड्स। बाइनरी नंबर सिस्टम का जो आधार होता है वो दो अंक का होता है। बाइनरी नंबर सिस्टम जीरो और वन होते हैं, इसको आपको याद रखना है। यहाँ पे आपके दो दो क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं। आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन हमने आपको बता चुका है, लेकिन हम आपके लिए एक दो क्वेश्चन मिक्स कर देते हैं ताकि आपका भी थोड़ा सा दिमाग खुले और आप आंसर खुद ही ढूंढे और आपको भी पता चले कि हाँ हमने पिछली क्लास में कितने अच्छे से पढ़ाई की थी। वैन का पूरा नाम है वैन। वैन क्या होता है फ्रेंड्स? वैन एक बहुत बड़ा नेटवर्क होता है जो एक शहर से दूसरे शहर के नेटवर्क को जोड़ने में काम आता है। तो वैन का पूरा नाम क्या होता है? ऑप्शन नंबर वन है web area network, option number two है wide area network, option number three है wireless area network, option number four है नन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, हमने आपको बताया भी था, जल्दी से कमेंट कर दीजिए। इसका राइट आंसर होता है option number two wide area network. Question number eleven हमारा फ्रेंड्स, एमएस एक्सेस का एक्सटेंशन है। जैसे फ्रेंड्स हमारा एमएस एक्सेल होता है, उसी तरह से एमएस ऑफिस में एक एमएस एक्सेस भी होता है, ताकि जिसका कि हम बहुत कम यूज करते हैं, लेकिन इस, इसका एक्सटेंशन क्या है। अब आगे फ्रेंड्स एक्सटेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन मिलने वाले हैं आपको, तो एक्सटेंशन के बारे में आप अच्छे से जान लीजिए। हम आपको दिखा भी देते हैं फ्रेंड्स, क्या पता आपको कंफ्यूजन हो, आप में से कोई अगर एक्सटेंशन के बारे में ना जानता हो तो उसको आगे के क्वेश्चन क्लियर नहीं होने वाले हैं। हम कई क्वेश्चन आपको एक्सटेंशन से रिलेटेड नीचे दिए हुए हैं जो कि आपके एग्जाम में काफी मददगार साबित होंगे। अगर आप एक बार एक्सटेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं तो आपको बार बार काम आएगा, अच्छे से समझ में आ जाएगा। सारे क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं तो आगे दिखा देते हैं हम आपको। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारे सामने बहुत सारे डॉक्यूमेंट है। ये जैसे कि नोटपैड का डॉक्यूमेंट है, इस पे हम राइट क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रॉपर्टीज यहाँ पे दिख रहा है, राइट क्लिक इस पे करके देख लीजिए, इस पे राइट क्लिक कर लीजिए, इस पे प्रॉपर्टीज दिख रहा है, इस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट दिख रहा है, यहाँ पे देखिए टेक्स्ट डॉक्यूमेंट दिख रहा है, यहाँ पे डॉट टी एक्स टी दिख रहा है। डॉट टी एक्स टी क्या है, हमारा एक्सटेंशन है। तो इसको आपको याद रखना है कि नोटपैड का जो एक्सटेंशन होता है वो डॉट टी एक्स टी होता है फ्रेंड्स। किसको किसको दिख रहा है ध्यान से दिखेगा तो आपको दिख जाएगा, बहुत छोटा है हालांकि, डॉट टी एक्स टी होता है। देते हैं यहाँ पे देखिए हमारे सामने एक पीडीएफ है जो कि हमने आपके लिए तैयार किया हुआ है एक हजार क्वेश्चन का। यहाँ पे इस पे राइट क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पे प्रॉपर्टीज पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स। जैसे ही आप प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको हम दिखा दे रहे हैं, यहाँ पे दिखा रहा है PDF document. यहाँ पे पीडीएफ दिख भी रहा है, यहाँ पे डॉट पीडीएफ दिखा रहा है, यानी कि पीडीएफ कोई भी डॉक्यूमेंट होता है तो उसका एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट पीडीएफ। इसी तरह से MS Office, Libre Office, MS PowerPoint और लिब्रे ऑफिस इंप्रेस, कैल्क सभी के एक एक्सटेंशन होते हैं, ब्राउजर्स के भी एक्सटेंशन होता है, तो इसको आपको समझ लेना है। आगे देख लीजिए उसी क्वेश्चन को हम देखेंगे, अब समझेंगे इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पे आपको समझना है। अब यहाँ पे फिर से पूछ रहा है हमारा वही क्वेश्चन है, एमएस एक्सेस का एक्सटेंशन है, यानी कि जो लास्ट में उसका एक्सटेंशन यूज होता है। ऑप्शन नंबर ए है dot A C C D B, option number B है dot H T T P, option number C है dot H T M L, option number D है नन ऑफ द एबव। इसका राइट आंसर होगा friends option number A dot A C C D B. ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं फ्रेंड्स। तो देख लीजिए फ्रेंड्स आपके सामने है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एमएस एक्सेल का एक्सटेंशन है। एमएस एक्सेल जो होता है फ्रेंड्स उसका एक्सटेंशन क्या होता है, तो ऑप्शन नंबर वन है, ऑप्शन नंबर ए है dot X L S, option number B है dot G I F, option number C है dot D O C, option number D है नन ऑफ द एबव। तो इसका राइट आंसर होता है friends option number A dot X L S. M S Excel जो होता है उसका डॉट एक्स एल एस होता है, इसको आपको याद रखना है। एक्सटेंशन के क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होते हैं और आपको हमने दिखा भी दिया कि एक्सटेंशन क्या होता है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा फ्रेंड्स, एमएस वर्ड का एक्सटेंशन है। एमएस वर्ड जो होता है फ्रेंड्स उसका एक्सटेंशन क्या होता है, ऑप्शन नंबर ए है dot D O C X, option number B है dot X L S, option number C है dot P P T, option number D है नन ऑफ द एबव, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होता है friends option number A dot D O C X. और फ्रेंड्स जिस भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता है जल्दी से हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, ताकि हमको भी लगे कि आप अच्छे क्वेश्चन कर रहे हैं, आपको कुछ अच्छे से सीखने को मिल रहा है, अच्छा क्वेश्चन आप सीख पा रहे हैं और आप हमारे वीडियो से अच्छी तरह से सहमत हैं और कुछ सीख भी पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारा फ्रेंड्स, एमएस पावर पॉइंट का एक्सटेंशन है। एमएस पावर पॉइंट जो है हमारा उसका एक्सटेंशन क्या होता है, ऑप्शन नंबर ए है dot D O C X, option number B है dot X L S, option number C है dot PPT, option number D है नन ऑफ द एबव। तो इसका राइट आंसर किसको पता है फ्रेंड, जल्दी से हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। इसका राइट आंसर होता है option number C dot PPT. इसी तरह से फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पूछ रहे हैं हमारा, नोटपैड का एक्सटेंशन है। नोटपैड जो होता है हमारे कंप्यूटर में जिसमें कि हम टेक्स्ट लिखते हैं कोई भी, तो उसका एक्सटेंशन क्या है, ऑप्शन नंबर ए है dot T T F, option number B है dot D O C, option number C है dot T X T, option number D है नन ऑफ द एबव। तो इसका राइट आंसर होता है option number C dot T X T. Notepad का जो एक्सटेंशन होता है डॉट टी एक्स टी होता है, इसको आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारा फ्रेंड्स, वर्ड पैड का एक्सटेंशन है। ऑप्शन नंबर ए है dot T T F, option number B है dot R T F, option number C है dot T X T, option number D है नन ऑफ द एबव। तो इसका राइट आंसर होता है friends option number B डॉट आर टी एफ, इसको आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवनटीन देख लीजिए आप। इसी तरह से पूछ रहा है वेब पेज का एक्सटेंशन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है M P four, option number B है H H T M, option number C है H T M L, option number D है नन ऑफ द एबव। तो इसका राइट आंसर होता है friends option number C H T M L. Web page का एक्सटेंशन एच टी एम एल होता है। आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 है हमारा फ्रेंड्स, इमेज फाइल का एक्सटेंशन है। इमेज जो होता है हमारा उसका एक्सटेंशन क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए है dot JPG, option number B है dot A M R, option number C है dot M P three, option number D है नन ऑफ द एबव। इसका राइट आंसर होता है option number A dot JPG. इन सभी को याद रखना है फ्रेंड्स, और पीडीएफ आपको लेके पढ़ना है। पीडीएफ में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको अच्छे से पास करा सकते हैं। आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है हमारा फ्रेंड्स, वीडियो फाइल का एक्सटेंशन है। वीडियो जो हम देखते हैं उसका एक्सटेंशन क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए है dot R H T M L, option number B है dot three G P, option number C है dot J P G, option number D है नन ऑफ द एबव। इसका राइट आंसर होता है friends option number B dot three G P. Video file का जो एक्सटेंशन होता है dot three G P, dot M P four, dot H D. अगर ये थ्री जी पी ऑप्शन नहीं दिया होता, एच डी दिया होता तो उसका उस पर आप क्लिक करते वो राइट आंसर होता आपका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है हमारा फ्रेंड्स, ग्राफिक फाइल को एक्सटेंशन, ग्राफिक फाइल का एक्सटेंशन है। ऑप्शन नंबर ए है dot blog, option number B है dot H H T M, option number C है G dot G I F, option number D है नन ऑफ द एबव। इसका राइट आंसर होता है friends option number C dot G I F. तो इन सभी क्वेश्चन को आपको अच्छे से तैयार रखना है फ्रेंड्स, अच्छे से याद रखना है, और आपको हर शाम आठ बजे क्लास को अटेंड करना है, अपने फ्रेंड्स में वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है ताकि वो भी हमसे जुड़ पाए। और फ्रेंड्स आपने अगर अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाया है, अच्छे क्वेश्चन नहीं जानते हैं, तो पीडीएफ जरूर लीजिएगा, जो कि हम अपने डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले नंबर पे दिए हैं। उसमें पहले पे 2000 क्वेश्चन का पीडीएफ है, उसको भी आप ले सकते हैं, और एक 1000 क्वेश्चन का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन का पीडीएफ है, उसको भी आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारे आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं फ्रेंड्स। Thank you friends.